हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग क्लास सिक्स का चैप्टर ट्वेल्व पढ़ रहे हैं, जिसमें हमें पढ़ना है नए साम्राज्य और राज्य के बारे में। इससे पहले इस चैप्टर का दो वीडियो पहले ही अपलोड किया जा चुका है, तो अभी तक उस वीडियोस को नहीं देखे, यानी कि पहला और दूसरा वीडियो अगर नहीं देखे हैं चैप्टर ट्वेल्व का, तो पहले जा कर के उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को, यानी कि जो तीसरा वीडियो है इसको देखिएगा, तो जो कहानी है वो एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो पहले उस वीडियो को जा कर के प्लेलिस्ट देख लीजिए और उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा। और अगर इस चैनल पे न्यू है, यानी कि पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर जिससे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अपने फ्रेंड्स के साथ, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं स्कूल में, आप क्लास सिक्स के जितने भी फ्रेंड्स हैं, कम से कम उनको ज़रूर इस वीडियो, इस चैनल के बारे में बताइए, उनके पास इस वीडियो को भेजिए, ठीक है, और उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि वो भी ये जो वीडियोस बनाया जा रहा है इसका उनको भी क्या मिले, मदद मिल सके, उनको भी हेल्प हो। अब आइए शुरुआत करते हैं। तो क्या कर रहा है यहाँ पे, हम लोग इससे पहले गुप्त साम्राज्य के बारे में पढ़े थे, ठीक है, और उसमें हम लोगों ने देखा था समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त जिसको, और क्या है, कुमार गुप्त, इन सारे जितने भी जो रूलर्स थे गुप्त साम्राज्य के, उनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। अब हमें क्या पढ़ना है, हर्षवर्धन के बारे में। आप लोग हर्षवर्धन के बारे में जरूर सुने होंगे। हर्षवर्धन एक क्या था, बहुत ही महान शासक था, और ये किस वंश से बिलोंग करता था, तो पुष्यभूति वंश से बिलोंग करता था। जैसा कि आपको पता होगा कि मौर्यों ने क्या किया था, एक बहुत बड़ा साम्राज्य इस्टेब्लिश किया था, एक बहुत बड़ा साम्राज्य इस्टेब्लिश किया था, यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद ऐसा माना जाता है, ये साउथ हो गया, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ से दिखाते हैं, एक मैप है जहाँ से आप लोग देख सकते हैं। हाँ, तो यहाँ से हम देखते हैं क्या, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि मौर्यों ने क्या किया था, एक बहुत बड़ा साम्राज्य, यानी कि भारत में इस क्षेत्र पे, यहाँ तक इस क्षेत्र पे क्या किया था, मौर्यों का शासन चलता था। उसके बाद मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ। अशोक के बाद जितने भी उसके परवर्ती, यानी कि उस अशोक के बाद जितने भी शासक हैं वो सब कमजोर निकले। इसके बाद क्या हो गया कि मौर्य साम्राज्य छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या हो गया, विभाजित हो गया। उसके बाद क्या हुआ कि बाहरी शासकों का, इधर से बाहरी शासकों का क्या हुआ, भारत पे अटैक हुआ और इन हिस्सों को इन लोगों ने क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। उसके बाद गुप्त साम्राज्य का उत्थान होता है। श्री गुप्त गुप्त वंश का क्या करता है, स्थापना करता है। उसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम, विक्रमादित्य, स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, कुछ ऐसे गुप्त वंश के महत्वपूर्ण शक्तिशाली शासक हुए जिन्होंने क्या किया कि फिर से इस हिस्से को, यानी कि फिर से इस हिस्से के ऊपर क्या कर लिया, कब्जा कर लिया और फिर से एक बहुत बड़े साम्राज्य की स्थापना किया जिसको गुप्त साम्राज्य के नाम से जाना जाता है। अब क्या हुआ कि जैसे जैसे हम लोग जानते हैं कि जो कोई एक राजा बहुत प्रभावशाली, बहुत शक्तिशाली होता है तो क्या कर लेता है कि वो अपने अपने शासन काल में बहुत बड़े हिस्सों को, बहुत बड़े राज्यों को जीतते जाता है और उनको अपने हिस्से में मिलाते जाता है और इस तरीके से एक बहुत बड़ा एम्पायर, एक बहुत बड़ा साम्राज्य खड़ा करता है। उसके बाद क्या होता है कि उसके आने वाले जो आ, क्या होते हैं कि जो उत्तराधिकारी होते हैं, यानी कि उत्तराधिकारी कहने का मतलब क्या हुआ कि एक राजा है, उसके बाद उसके बाद जो राजा बनेगा वो इस बर, इस राजा का क्या कहलाता है, उत्तराधिकारी कहलाता है। तो अगर ये उत्तराधिकारी इतना शक्तिशाली नहीं हुआ, इतना समझदार नहीं हुआ, इतना मतलब प्रभावशाली नहीं हुआ, तो क्या होगा कि इतने बड़े एरिया को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। और इससे क्या होगा कि ये जो हिस्सा है, जो भी, जो कोई भी राजा से अगर डर खत्म होगा तो इस हिस्से पे हम लोग जानते थे क्या कि जो राजा है वो शासन करने के लिए अपने साम्राज्य को छोटे-छोटे प्रांतों में क्या कर देता था, विभाजित कर देता था। ठीक है, अब जब छोटे-छोटे प्रांतों में विभाजित है और उनको वहाँ के जो लोकल रूलर्स हैं उनको दे देता था, और वो लोग क्या करते थे, टैक्स कलेक्ट करके इस सेंट्रल में जो बैठा राजा है, जो शक्तिशाली है, उसको टैक्स देते थे। लेकिन अग, अगर ये जो सेंट्रल में बैठा हुआ राजा अगर कमजोर निकला तो ये लोग क्या कर लेते थे, खुद से अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते थे, बोलते थे कि हम स्वतंत्र हो गए, अब हम आपको क्या कहें, टैक्स नहीं देंगे। तो ये प्रक्रिया होती थी। तो उसी तरीके से गुप्त साम्राज्य का क्या हुआ, पतन हुआ। और गुप्त साम्राज्य का ही जो सामंत थे, सामंत कहने का मतलब क्या हुआ कि गुप्त साम्राज्य मान लीजिए इतने बड़े हिस्से में फैला हुआ था, अब इस, अब इसका जो साम्राज्य था वो छोटे-छोटे हिस्सों में यानी कि प्रांतों में विभाजित था, और हर एक जो प्रांत था वो एक-एक सामंत के अंदर था। और ये लोग क्या करते थे, इस हिस्से से टैक्स कलेक्ट करके और जो गुप्त साम्राज्य का जो सेंट्रल पोजीशन पे जो यानी कि जो मेन राजा होता था उनको ये लोग टैक्स देते थे। लेकिन जैसे ही गुप्त साम्राज्य का जो उत्तराधिकारी है वो कमजोर हुआ तो इन लोगों ने अपने आप को क्या डिक्लेयर कर दिया, अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया। उसी में से एक वंश था जिसका नाम था पुष्यभूति वंश। क्या नाम था? पुष्यभूति वंश। और पुष्यभूति वंश का ही शासक कौन था? हर्षवर्धन। ठीक है, तो ये गुप्त, गुप्त शासक इसके ऊपर क्या कर रहे थे, शासन कर रहे थे। गुप्तों के अंदर ये क्या, क्या था, एक प्रांत का शासक था ये, यानी कि पुष्यभूति वंश का शासन चलता था, लेकिन ये गुप्तों के अंडर में था और गुप्तों को टैक्स कलेक्ट करके गुप्त साम्राज्य के जो शासक होते थे उनको देता था। लेकिन जैसे ही गुप्त साम्राज्य के शासक कमजोर हुए, इन्होंने अपने आप को क्या डिक्लेयर कर दिया, इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया। और उस वंश का क्या नाम था, पुष्यभूति वंश। और भी यानी कि एक पुष्यभूति वंश ही नहीं था, बल्कि और भी जितने, अ, फ्यूडेटरीज थे, यानी कि जितने भी सामंत थे, उन लोगों ने भी अपने आप को डिक्लेयर करना, मतलब क्या किया कि उन लोगों ने भी, मान लीजिए ये उसका साम्राज्य था तो ये छोटे-छोटे प्रांतों में विभाजित हुआ और हर एक प्रांत एक सामंत के अंदर था। अब ये सामंत, मान लीजिए ये पुष्यभूति वंश है और ये भी अलग कोई दूसरा सामंत है, वो अपने आप को डिक्लेयर कर दिया, ये भी डिक्लेयर कर दिया। अब इन्हीं में से, यानी कि जैसे ही सेंट्रल पोजीशन गुप्त साम्राज्य का कमजोर हुआ, इन्हीं में से एक साम, एक वंश निकलता है पुष्यभूति वंश, वो क्या कर देता है कि अच्छा तू भी इंडिपेंडेंट होगा, तू भी इंडिपेंडेंट होगा, तू भी इंडिपेंडेंट होगा। अब इसमें झगड़ा हो जाएगा और इन्हीं में से सबसे शक्तिशाली कौन निकलता है, पुष्यभूति वंश, और इन सबको क्या कर देता है, फिर से अपने कब्जे में ले लेता है। यानी कि पहले जो सेंट्रल पोजीशन पे गुप्त शासक शासन कर रहे थे, अब गुप्त शासक को हटा करके अब ये जो पुष्यभूति वंश है ये अपने आप को क्या कर लेता है, अपना प्रभाव स्थापित कर लेता है। तो इस तरीके से ये प्रक्रिया आप लोग स्टार्टिंग से ही देखते होंगे कि कोई भी सेंट्रल पोजीशन कमजोर होगा, उसके बाद जो लोकल रूलर्स होंगे वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करेंगे और उन्हीं में से आपस में झगड़ा करते करते कोई भी प्रभावशाली जो शासक होगा वो एक बहुत बड़े हिस्से को जीतते जीतते क्या कर लेगा, एक बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा कर लेगा। यही प्रोसेस चलता आ रहा है। इन्हीं में से क्या था, हर्षवर्धन था। यहाँ तक ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हर्षवर्धन के बारे में पढ़ते हैं तो क्या करा है कि गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद पुष्यभूति वंश सबसे शक्तिशाली अवस्था में रहा और इनकी राजधानी थानेश्वर में थी। अब ये थानेश्वर है कहाँ पे, तो थानेश्वर जो है ना वो हरियाणा में पड़ता है। कहाँ पड़ता है, हरियाणा में। अब देखो क्या है, थानेश्वर में थी। इसका पहला महत्वपूर्ण जो शासक था वो कौन था, प्रभाकर वर्धन था। यानी कि पुष्यभूति वंश का जो पहला प्रभावशाली यानी कि जो शक्तिशाली महत्वपूर्ण बोल सकते हैं जो शासक था वो कौन था, प्रभाकर वर्धन। उसी के बाद नेक्स्ट जो शासक बनता है वो कौन बनता है, हर्षवर्धन बनता है। कौन बनता है, हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन का राज्यारोहण, राज्यारोहण एक वर्ड आया है राज्यारोहण। राज्यारोहण कहने का मतलब क्या है, राज्य गद्दी पे आसीन होना, मतलब राज्य गद्दी को संभालना, मतलब राजा डिक्लेयर करना। तो हर्षवर्धन राज्य गद्दी पे कब बैठा, 606 ईस्वी में बैठा है। कब बैठा है, 606 ईस्वी में हर्षवर्धन जो है वो राजगद्दी पे बैठा है। एक में संकटपूर्ण परिस्थिति में हुआ जब बंगाल के शासक शशांक ने पुष्यभूति वंश को कमजोर कर दिया था। यानी कि अब हम लोगों ने देखा कि गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद पुष्यभूति वंश जो है वो अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित करता है और जितने भी सामंत हैं उनको हराते हुए एक किंगडम टाइप का अपना एरिया बनाते हुए आगे बढ़ रहा था। लेकिन उसी समय बंगाल का एक शासक था जिसका नाम था शशांक। शशांक क्या कर रहा था कि इनके ऊपर अटैक करना आरंभ कर दिया और इनको क्या करते जा रहा था, कमजोर करते जा रहा था। ठीक उसी समय हर्षवर्धन का क्या होता है, राज्यारोहण होता है, मतलब राजा बनता है। और आगे क्या होता है कि परंतु हर्ष ने अपनी प्रतिभा से इस वंश को मजबूत और स्थिर बनाया और इसने सफल सैनिक अभियानों द्वारा पंजाब से बंगाल तक साम्राज्य विस्तार किया। यानी सोच करके देखिए कि जिस समय हर्षवर्धन शासन शासक बन रहा था, ठीक उसी समय बंगाल का एक शासक था जिसका नाम था शशांक। अब शशांक क्या कर रहा था कि इनके ऊपर अटैक कर रहा था, लेकिन जिस समय हर्षवर्धन शासन राज्यारोहण कर रहा था, जब राजगद्दी संभाल रहा था, उसी समय शशांक का अटैक होता है। लेकिन जब हर्षवर्धन राजा बनता है तो अपनी प्रतिभा के बल पे क्या करता है कि पंजाब से लेकर के बंगाल तक इतने बड़े हिस्से पे जितने भी छोटे मोटे राजा थे सबको हराते हुए एक बहुत बड़ा साम्राज्य ये भी क्या करता है, इस्टेब्लिश करता है, एक बहुत बड़े साम्राज्य की स्थापना करता है। आगे देखते हैं अब इसने कौन कौन से कार्य किए थे उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अब क्या करें यहाँ पे कि बंगाल, पंजाब से लेकर के बंगाल तक जो है वो साम्राज्य विस्तार किया। और कुछ इतिहासकारों के अनुसार, यानी कि कुछ हिस्टोरियंस जो है वो क्या बोलते हैं कि कामरूप, कामरूप कहाँ पे है, असम में है। तो कामरूप कहाँ पे है ये भी आपको याद रखना है। तो कामरूप कहाँ पे है, असम में। तो कामरूप और कश्मीर के शासक भी उसकी अधीनता स्वीकार करते थे। तो सोच के देखिए, सिर्फ बंगाल ही नहीं बल्कि असम के जो शासक, जो उस समय कामरूप साम्राज्य के नाम से जाना जाता था, तो असम के शासक और साथ ही साथ कश्मीर के जो शासक थे वो भी इसकी अधीनता स्वीकार करते थे। किसकी? हर्षवर्धन की। इतना बड़ा, इतना बड़ा प्रभाव था। और हर्ष ने नर्मदा के दक्षिण में भी साम्राज्य विस्तार करना चाहा, लेकिन चालुक्य वंश के जो शासक पुलकेशन द्वितीय था उसने उसे क्या कर दिया, पराजित कर दिया। यानी कि हर्षवर्धन चाह रहा था क्या कि हम कहाँ बढ़े, नर्मदा नदी, आपको पता होगा कि नर्मदा नदी कहाँ इस, इस हिस्से से, ये वाला जो, ये वाला जो पार्ट है, ये, ये नर्मदा नदी है, ठीक है। अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती हुई अरेबियन सी में क्या करती है, जा करके गिरती है। तो यहाँ पे, यहाँ से हर्षवर्धन जो है वो शासन कर रहा था और इतने बड़े हिस्से को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। लेकिन वो चाह रहा था कि हम दक्षिण भारत में भी आगे बढ़े। लेकिन यहाँ पे जो चालुक्य वंश का राजा था जिसका क्या नाम था, पुलकेशियन द्वितीय, वो क्या करता है कि हर्षवर्धन को रोक देता है और हर्षवर्धन के साथ युद्ध होता है। यानी कि हर्षवर्धन इस जगह से शासन कर रहा है, मान लीजिए हर्षवर्धन यहाँ से शासन कर रहा है कन्नौज से। हर्षवर्धन की राजधानी, हर्षवर्धन का जो साम्राज्य था उसकी राजधानी कहाँ थी, कन्नौज। तो कन्नौज से क्या कर रहा था, ये शासन कर रहा था और ये नर्मदा नदी को पार करके आगे दक्षिण भारत में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाह रहा था। लेकिन यहाँ का तो यहाँ पे कि तो इस दक्षिण भारत में एक, एक वंश था, यानी कि एक साम्राज्य था, चालुक्य वंश था, उसका शासन चल रहा था, यानी कि चालुक्यों का शासन चल रहा था कहाँ पे, दक्षिण भारत में, नर्मदा नदी के बाद दक्षिण वाले हिस्से में, यानी कि आज के महाराष्ट्र और कर्नाटक वाला जो हिस्सा है उस हिस्से में किसका शासन चल रहा था, चालुक्यों का शासन चल रहा था। अब जब हर्षवर्धन अपनी सेना लेकर के आगे बढ़ता है तो यहाँ से चालुक्य वंश का एक राजा है जिसका क्या नाम है, पुलकेशियन द्वितीय, वो क्या कर देता है कि इसको रोकता है और जब रोकेगा ये आगे बढ़ना चाहेगा और ये इसको रोकेगा तो क्या हो जाएगा, दोनों के बीच में झगड़ा होगा, युद्ध होगा। और इस युद्ध में पुलकेशियन द्वितीय क्या कर देता है, हर्षवर्धन को हरा देता है। ठीक है, अब देखो क्या होता है, कि हर्ष का झुकाव बौद्ध धर्म के, और हम लोगों ने ये देखा कि यहाँ पे पुलकेशिन द्वितीय इसको क्या कर देता है, हरा देता है। फिर बाद में हर्षवर्धन जो है वो इन्हीं हिस्सों के ऊपर अपना शासन जो है वो चलाता रहता है, यानी कि इतने बड़े हिस्से पे अपना जो शासन है वो चलाता रहता है कन्नौज से अपनी राजधानी बना करके। अब आगे हम लोग देखते हैं कि हर्ष के संदर्भों में हमें उसकी राजकवि बाणभट्ट की कृति हर्षचरित और मधुवन वंश वांस खेरा और संजान ताम्रपत्र लेख एवं ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत आदि से जानकारी मिलती है। तो हमें ये भी ये भी जानना है कि जो हर्षवर्धन है, हर्षवर्धन के बारे में हमें जानकारियाँ कहाँ से मिलती है कि हर्षवर्धन जो है वो हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय ने हराया, हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश का शासक था, हर्षवर्धन जब ये राज्यारोहण कर रहा था उस समय शशांक जो बंगाल का शासक था वो इसके ऊपर अटैक करता है। ये सारी जानकारियाँ हमें कहाँ से मिलती है? तो हमें आपको पता होना चाहिए कि हर्षवर्धन जो कोई भी राजा होता था तो अपने राज अपने राज में यानी कि उसका जो कोर्ट होता था, उसका जो दरबार होता था, उसमें कवि, वैद्य, क्या है, इतिहासकार, बहुत से लेखक लेखक हो गए, संगीतकार हो गए, क्या है, नृत्य करने वाले लोग हो गए, ये लोग इनके दरबार में रहते थे। तो इन्हीं में से एक कवि था, इनका दरबारी कवि था, जिसका क्या नाम था, बाणभट्ट। तो बाणभट्ट किसका दरबारी कवि था? हर्षवर्धन का। और हर्षवर यही जो बाणभट्ट है वो हर्षवर्धन के बारे में लिखते हैं और जिस किताब में लिखते हैं उस किताब को क्या बोलते हैं? हर्षचरित बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हर्षचरित बोलते हैं। तो इससे जब हर्षचरित हम हर्षचरित जब बुक को जब हम पढ़ते हैं तो हमें हर्षवर्धन के बारे में जानकारियां मिलती है। और साथ ही साथ मधुवन वांसखेरा और संजान ताम्रपत्र लेख एवं ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत। और ह्वेनसांग कौन था? एक चीनी यात्री था। तो ये भी आया था, किसके शासनकाल में आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। यानी कि चीन से एक यात्री जिसका नाम था ह्वेनसांग, ये कहाँ पे आता है? हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत में आता है। और जब भारत में आता है तो हर्षवर्धन को देखता है, उसके वो उसका राजकाज करने का तरीके को देखता है और यहाँ के लोग कैसे हैं, कौन कौन से त्यौहार मनाते हैं, उनका मतलब सारा कल्चर जो कुछ भी है उन सारी चीज़ों का अपने यात्रा वृत्तांत में लिखता है कि हमने भारत गया तो भारत में क्या देखा, कौन सा शासक शासन कर रहा था, वो शासक जनता के साथ कैसा व्यवहार करता था, इन सारी चीज़ों को अपने यात्रा वृत्तांत में कौन लिखता है? ह्वेनसांग। तो जब इसके यात्रा वृत्तांत को हम पढ़ेंगे तो हमें किसके बारे में जानकारी मिलेगी? हर्षवर्धन के बारे में। क्यों? क्योंकि ये हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। तो इन सारी चीज़ों को पढ़ने से, इन सारी चीज़ों को समझने से हमें हर्षवर्धन के समय का जो इतिहास है उसके बारे में जानकारियां मिलती है। और हम लोग हर्षवर्धन के बारे में एक और चीज़ और जानते हैं कि हर्षवर्धन का जो झुकाव था वो बौद्ध धर्म की ओर था। वैसे हर्षवर्धन क्या था? हिंदू शासक था, लेकिन इसका झुकाव जो है वो बौद्ध धर्म के था। और ज़्यादातर जो शासक होते थे उनका झुकाव किसकी ओर होता था? बौद्ध धर्म के ऊपर, बौद्ध धर्म की ओर होता था। और बौद्ध धर्म की ओर क्यों होता था, इसके बारे में हम लोगों ने नए विचार और नए प्रश्न के जो का जो चैप्टर था उसमें हम लोगों ने पढ़ा था बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में। और हम लोगों ने यह भी देखा था कि कैसे उत्तर वैदिक काल में जो हिंदू रूढ़िवादिता है और जो कट्टरता है वो बढ़ गया था। धार्मिक कर्मकांड बहुत ज़्यादा होते थे और जो लोगों में डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंसिएशन बहुत ज़्यादा होता था, यानी कि लोगों के साथ भेदभाव ज़्यादा होता था। जो शूद्र होते, हम लोग देखे थे कि जो समाज है वो बहुत बड़े हिस्सों मतलब चार वर्णों में विभाजित कर दिया गया था और सभी के साथ क्या किया जाता था, भेदभाव किया जाता था, खास करके शूद्रों और अछूतों के साथ। तो इन्हीं सब चीज़ों के कारण क्या हुआ कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म की शुरुआत होती है और बौद्ध धर्म और जैन धर्म क्या था, बहुत ही टॉलरेंट था, मतलब सभी को उसमें सम्मिलित करता था और किसी के साथ भेदभाव की बातें नहीं करता था। इसीलिए इसकी इन खूबियों के कारण जितने भी रूलर्स होते थे वो क्या करते थे, बौद्ध धर्म की ओर ज़्यादा झुकाव उनका होता था। जैसे अशोक हो गया, चंद्रगुप्त मौर्य हो गया, और यहाँ पे हर्षवर्धन के बारे में भी हम लोग देख रहे हैं कि ये भी क्या था, बौद्ध धर्म की ओर इसका झुकाव था। लेकिन ये जो हर्षवर्धन था अन्य धर्मावलंबियों के साथ भी अच्छा व्यवहार करता था। और ऐसा नहीं है कि हर्षवर्धन अगर, हर्षवर्धन को अगर बौद्ध धर्म अच्छा लग रहा है तो बाकी जो हिंदू धर्म हो गया या फिर जैन धर्म हो गया, इन सभी के साथ क्या करेगा, दूसरा व्यवहार करेगा, मतलब उनको माने वैल्यू नहीं देगा या फिर उनके साथ गलत व्यवहार करेगा, ऐसा नहीं था। हर्षवर्धन सभी धर्मावलंबियों को, यानी कि सभी धर्मों को मानने वाले लोगों के साथ क्या करता था, अच्छा व्यवहार करता था। और इसने कई स्तूप, बौद्ध विहार एवं कुछ अस्पतालों का क्या करवाया था, निर्माण भी करवाया था। इसने कन्नौज में पांचवी बौद्ध संगीति का आयोजन 643 ईस्वी में करवाया था। यानी कि हम लोग देखते थे कि बौद्ध संगीति का आयोजन होता था, जैसे प्रथम बौद्ध संगीति, द्वितीय बौद्ध संगीति, तृतीय बौद्ध संगीति। जो कि प्रथम बौद्ध संगीति था वो कहाँ पे हुआ था, राजगीर में हुआ था, जो कि कौन करवाया था, कौन करवाया था आप बताइए, कौन करवाया था, अजात शत्रु ने करवाया था, ठीक है। उसके बाद द्वितीय बौद्ध संगीति जो है वो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में होता है। तो इस तरीके से यानी कि बुद्ध धर्म के ऊपर चर्चा करने के लिए एक बहुत बड़ा सम्मेलन आयोजित किया जाता है, जाता था, जिसको क्या बोलते थे, बौद्ध संगीति बोलते थे। तो जो पांचवी बौद्ध संगीति है वो हर्षवर्धन कहाँ पे करवाता है, कन्नौज में करवाता है। और कब करवाता है, 643 ईस्वी में करवाता है। और इसमें लगभग 20 राजाओं सहित हजारों तीर्थयात्री एवं विद्वान शामिल हुए। और ह्वेनसांग इस सभा का मुख्य अतिथि था। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तर भारत में अराजकता की स्थिति उत्पन्न हो गई, यानी कि जब हर्षवर्धन की मृत्यु हो गई इसके बाद उत्तर भारत में ऐसे कहा जाए तो एक अराजकता सी स्थिति हो गई, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि जब कोई सेंट्रल पोजीशन पे जो राजा है, अगर कोई शक्तिशाली है, जब उसकी मृत्यु होती है तो वो उतने बड़े क्षेत्र को कंट्रोल करने वाला जो दूसरा राजा है वो जल्दी सामने नहीं आता है। इस तरीके से समाज में, इस तरीके से अगर देखा जाए तो जो साम्राज्य है उसमें क्या हो, हो जाता है, एक एनार्की जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है, मतलब अव्यवस्था उत्पन्न हो जाता है।
कोई ये जिस अगर छोटे छोटे प्रांतों में उस वो साम्राज्य डिवाइडेड है तो यहाँ के राजा आपस में लड़ने लगेंगे कि हम इस पोजीशन पे आएँगे, हम इस पोजीशन पे आएँगे। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो अराजकता सी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। वही स्थिति हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद भी हुआ। अब यहाँ पे हम लोग एक और चीज़ जानते हैं, क्या आप जानते हैं कि ह्वेन सांग एक चीनी यात्री था जिसने हर्ष के साम्राज्य का भ्रमण किया था और उसने हर्ष के प्रशासन एवं आम लोगों के जीवन का विस्तृत वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में किया है। और हर्ष के को ह्वेन सांग ने बौद्ध धर्म का महान उपासक बताया, लेकिन वह शिव और सूर्य का भी उपासक था। तो ऐसा नहीं था कि हर्षवर्धन को बौद्ध धर्म अच्छा लग रहा है तो वो हिंदू धर्म के जो कल्चर है उसको छोड़ दिया, ऐसा नहीं था। वो वो सूर्य और शिव का बहुत बड़ा उपासक था। आगे देखा जाए, अब आगे हमें पढ़ना है क्या, पल्लव और चालुक्यों के बारे में। अब ये पल्लव और चालुक्य क्या है, तो ये दक्षिण भारत के राज करने वाले के दक्षिण भारत के शासन करने वाले वंश हैं, ठीक है। तो इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो क्या करा है कि गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद, यानी कि जब गुप्त साम्राज्य का पतन हो गया के बाद लगभग 200 वर्षों तक उत्तर भारत में हर्ष को छोड़कर कोई महत्वपूर्ण राजा नहीं हुआ। यानी कि जब गुप्त साम्राज्य का पतन होता है उसके बाद हर्षवर्धन को छोड़ करके और भी उत्तर भारत में कोई महत्वपूर्ण राजा ऐसा प्रभावशाली निकल करके सामने नहीं आया। अब इससे क्या हुआ कि इस काल में राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र दक्षिण भारत के दो प्रमुख राजवंश वातापी के चालुक्य और कांची के पल्लव हुए। यानी कि हम लोगों ने देखा कि जो आ, मतलब जो history है वो किसके अधीन घूमते रहता है, तो जो कोई भी प्रभावशाली राजा हुआ उसके आसपास, यानी कि उसी के आसपास जो हमारा history है, जैसे अगर बोले तो अशोक, तो अशोक क्या था, एक बहुत बड़ा प्रभावशाली राजा था, तो हम लोगों ने उसके बारे में पढ़ा। लेकिन जब हर्षवर्धन की मृत्यु हो जाती है तो हर्षवर्धन के बाद उत्तर भारत में कोई ऐसा प्रभावशाली और शक्तिशाली राजा उभर करके सामने नहीं आया, तो जो राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र है वो कहाँ पे शिफ्ट हो गया, दक्षिण भारत में। और दक्षिण भारत में दो वंश, दो राजवंश थे। एक राजवंश जो था वो चालुक्य था, जो कि कहाँ का था, वातापी का चालुक्य, और कांची के पल्लव जो है उनके राजनीतिक गतिविधियों के बारे में हम लोग आगे पढ़ते हैं। तो हमें क्या पढ़ना है, वातापी के चालुक्य। अब वातापी एक जगह है जहाँ पे क्या थे, चालुक्य वंश का शासन चल रहा था। तो क्या करा है कि इस वंश का प्रथम प्रतापी राजा पुलकेशियन प्रथम हुआ। तो चालुक्य वंश का अगर बात, चालुक्य वंश की अगर बात की जाए तो चालुक्यों, चालुक्य जो है वो शासन कहाँ पे कर रहे थे, तो यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं कि ये पश्चिमी चालुक्य राष्ट्रकूट जो है ये लोग हैं, ठीक है। तो इस हिस्से पे यानी कि दक्षिण भारत में इस हिस्से पे कौन से वंश का शासन चल रहा था, चालुक्य वंश का, ठीक है। अब यहाँ पे इस चालुक्य वंश का अगर बात की जाए तो सबसे जो प्रतापी राजा यानी कि प्रथम प्रतापी राजा यानी कि प्रथम महत्वपूर्ण जो राजा था वो कौन था, पुलकेशियन प्रथम। कौन था, पुलकेशियन प्रथम। तो आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चालुक्य वंश का प्रथम प्रतापी राजा कौन था, यानी कि या फिर ऐसे पूछा जा सकता है कि जो पुलकेशियन प्रथम है वो किस वंश से बिलोंग करता है, यानी कि किस वंश का राजा था। तो आपको क्या आंसर देना है, चालुक्य वंश का। अब देखो ये जो पुलकेशियन प्रथम था, लेकिन पुलकेशियन द्वितीय इस वंश का सबसे महान राजा था, यानी कि पुलकेशियन द्वितीय क्या था, चालुक्य वंश का सबसे महान राजा था। अब इसको महान क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसने हर्षवर्धन को हराया था। क्या क्या था हम लोगों ने देखा था, अभी हम लोगों ने क्या देखा कि हर्षवर्धन नर्मदा नदी को पार करके दक्षिण भारत में में भी अपना क्या करना चाहता था, साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। लेकिन पुलकेशिन द्वितीय ने क्या किया, क्या किया, इसको रोक दिया और इसको हर्षवर्धन को क्या किया था, हरा दिया था। इसलिए ऐसा, इसलिए जो पुलकेशिन द्वितीय है उसको क्या है, चालुक्य वंश का एक महान शासक के रूप में जाना जाता है। और 611 ईस्वी में पुलकेशिन द्वितीय ने गद्दी पर बैठने के साथ ही आंतरिक समस्याओं का सामना किया और इन समस्याओं के बाद इसने, इन समस्याओं से निपटने के बाद इसने दक्षिण के राज्यों के कदम्ब, गंग, कोंकण, कोंकण के मौर्य, मौर्यों को अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया और इसके बाद इसने पूरी मालवा और गुजरात के राजा को भी पराजित कर अपने अधीन किया। और पुलकेशियन की सबसे बड़ी विजय हर्ष के विरुद्ध थी, जो दक्षिण भारत की ओर अपने साम्राज्यों को बढ़ाना चाहता था, जैसा कि हम लोगों ने अभी पढ़ा। हर्ष पर विजय के बाद उत्तरापथ स्वामी की उपाधि धारण की। तो जो पुलकेशियन द्वितीय था, जब ये उत्तर भारत के एक बहुत बड़े, एक बहुत शक्तिशाली राजा हर्षवर्धन को जब हराता है, तब इसने अपने आप को एक उपाधि दिया। और वो क्या, किस चीज का उपाधि था, कौन से नाम था इसका, उत्तरापथ स्वामी। यानी इसने अपने आप को क्या बोला कि हम उत्तरापथ स्वामी हो गए। क्यों? क्योंकि हमने उत्तर भारत के एक महान और एक शक्तिशाली राजा हर्षवर्धन को हराया है। और हर्षवर्धन से युद्ध जीतने के बाद इसने अपने आप को कौन सा उपाधि धारण, धारण किया, तो उत्तरापथ स्वामी बोला। यानी कि अब ये उत्तरापथ स्वामी के भी नाम से जाना जाने लगा। अब क्या करें कि पुलकेशियन द्वितीय अब कांचीपुरम, कांची के पल्लवों को भी जीतना चाहता था। इस समय पल्लव शासक नरसिंह वर्मन था, जिसने पुलकेशियन द्वितीय को पराजित किया। अब ये क्या चाह रहा था, अब यहाँ पे देखो, ये कहानी समझ में आएगा। अब ये क्या कर रहा था, यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि ये है नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा नदी है। अब नर्मदा नदी को पार करके, ये दक्षिण भारत का मैप है, तो नर्मदा नदी को पार करके जो हर्षवर्धन है वो इन एरिया पे कब्जा करना चाहता था। लेकिन यहाँ से इस जगह पे कौन सा शासक था, पुलकेशियन द्वितीय शासन कर रहा था। तो पुलकेशियन द्वितीय क्या कर देता, हर्षवर्धन को हराता है। अब हर्षवर्धन वहां पे हार गया, वो चला गया नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया में अपना शासन कर रहा है। ठीक उसी समय पुलकेशियन द्वितीय क्या चाहता है कि ये जो चा-, पूर्वी चालुक्य है और ये पल्लव वंश है कांचीपुरम के, इन सभी को हरा करके अपने साम्राज्य को क्या करते हैं, विस्तार करते हैं। और ये पल्लवों के ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है पल्लव वंश, ठीक है, पल्लव साम्राज्य है। तो इन एरिया पे भी पुलकेशिन द्वितीय जो है वो अटैक करना चाहता है और इनके साम्राज्य को अपने हिस्से में मिलाना चाहता है। अब पल्लव का जो राजा था जिसका क्या नाम था, नरसिंह वर्मन। अब नरसिंह वर्मन क्या करता है, वो तो चुपचाप बैठा नहीं रहेगा। तो देखो यहाँ पे क्या करता है कि नरसिंह वर्मन था जिसने पुलकेशिन द्वितीय को पराजित किया। अब बोल रहा है कि अच्छा हर्षवर्धन को हरा दिया है तो इसका मतलब मुझे भी हराओगे। यहाँ पे पल्लव वंश का जो शासक था नरसिंह वर्मन, वो क्या बोलता है कि तुमने हर्षवर्धन को हरा दिया तो इसका मतलब क्या है कि तुम मुझे भी हराओगे। और यहाँ से नरसिंह वर्मन क्या करता है, पल्लव के यानी कि जो पुलकेशिन द्वितीय है इन दोनों के साथ में युद्ध होता है, क्योंकि पुलकेशिन द्वितीय पल्लव वंश को अपने हिस्से में मिलाना चाहता था और इसी इन्हीं दोनों के युद्ध में क्या कर देता है, जो पल्लव वंश का शासक है नरसिंह वर्मन वो पुलकेशिन द्वितीय को हरा देता है। अब इससे क्या होता है, जब ये युद्ध को हारता है तब नरसिंह वर्मन ने अपनी वातापी यानी कि बादामी आंध्र प्रदेश को भी जीत लिया और पुलकेशिन द्वितीय युद्ध को युद्ध करते हुए मारा गया। और नरसिंह वर्मन क्या कर देता है, युद्ध में पुलकेशिन द्वितीय को मार देता है। और पुलकेशिन द्वितीय यानी कि जो चालुक्य का जो साम्राज्य है यानी कि आंध्र प्रदेश वाला जो राज क्षेत्र है उसको भी क्या कर देता है, पल्लव वंश का शासक नरसिंह वर्मन जीत लेता है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखो परमेश्वर पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जानकारी हमें अभिलेखों एवं साहित्यिक स्रोतों से प्राप्त होती है। इसके बारे में दरगावी दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा रचित एहोल अभिलेख से हर्ष पर विजय के संदर्भ में जानकारी मिलती है। अच्छा, तो ये जो पुलकेशिन द्वितीय जो है वो हर्षवर्धन को हराया था, ये तो हम लोगों ने जाना। अब ये उस समय हराया था, ये कहानी कहने के लिए तो कोई था नहीं हमें, तो पुलकेशिन द्वितीय हर्षवर्धन को हराता है, ये जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? तो वो हमें मिलती है इसके जो दरबारी कवि थे। जैसा कि हमने बताया कि जो भी राजा होते थे वो अपने दरबार में कवियों को, संगीतज्ञों को, इतिहासकारों को, बहुत से लोगों को अपने दरबार में रखता था, चिकित्सकों को रखता था। तो ये जो दरबारी कवि थे किसके, पुलकेशिन द्वितीय के, द्वितीय के, जिसका क्या नाम था, रवि कीर्ति। अब रवि कीर्ति ने क्या लिखा है, एहोल अभिलेख लिखा है। क्या लिखा है, एहोल अभिलेख। और एहोल अभिलेख से हमें क्या जानकारी मिलता है कि हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय कैसे हराया है, कब हराया है, क्यों हराया है, इन सारी चीजों के बारे में जानकारी हमें कहाँ से मिलता है, एहोल अभिलेख से मिलता है। तो हम लोगों ने ये देखा, हर्षवर्धन को देख लिया, पल पुलके पुलकेशिन द्वितीय जो चालुक्य वंश का शासक है उसको भी देख लिया। अब हमें क्या देखना है, पल्लव के बारे में देखना है, यानी कि कांचीपुरम के कांची क्षेत्र के जो राजा है, पल्लव वंश का जो शासन चल रहा है, जो नरसिंह वर्मन है, जो पुलकेशिन द्वितीय को हराता है, उसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। तो क्या करें कि दक्षिण भारत के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक इतिहास में पल्लवों का विशेष स्थान है। यानी कि जिस प्रकार से उत्तर भारत के मौर्यों का, गुप्तों गुप्तों का, हर्षवर्धन का प्रभाव है इतिहास में, ठीक उसी तरीके से अगर बात किया जाए तो दक्षिण भारत में भी चालुक्यों का, पल्लवों का, पांडवों का, चेरों का, इन सभी का स्थान है। ठीक उसी तरीके से पल्लव वंश का भी जो है इतिहास में, दक्षिण भारत के इतिहास में बहुत बड़ा महत्व है और भारत के राजनीतिक और सांस्कृतिक इतिहास में पल्लवों का विशेष स्थान है। और इन्होंने क्या किया था कि छठी सदी में अपनी राजधानी कांचीपुरम में स्थापित की, यानी कि जो पल्लव वंश है ये अपनी राजधानी किस जगह को बनाया, तो कांचीपुरम को बनाया। किसको बनाया? कांचीपुरम को। अब देखो, इनका प्रभुत्व तमिल क्षेत्रों के उत्तरी भाग में नौवीं सदी तक कायम रहा। यानी कि जो पल्लव शासक थे इनका प्रभाव जो है वो तमिल क्षेत्र में, यानी कि तमिल क्षेत्र के उत्तरी भाग में कब तक रहा, तो नौवीं सदी तक रहा। और अपने साम्राज्य के उत्तर में अवस्थित चालुक्यों एवं दक्षिण में चोलों एवं पांड्यों के साथ इनका सदैव संघर्ष होते रहता था। तो हमें ये भी याद रखना है कि दक्षिण भारत के कुछ प्रमुख शास, शासक करने, शासन करने वाले राजवंशों के बारे में अगर हमें बात करनी है तो कौन-कौन से लोग थे, तो एक तो हम लोगों ने देखा क्या चालुक्य के बारे में, पल्लव तो खुद थे ही, उसी तरीके से चोल भी थे और पांड्य भी थे और चेर भी थे। यानी कि कुछ ये महत्वपूर्ण शासक वर्ग था जो कि दक्षिण भारत में शासन कर रहा था। तो पल्लवों का, पल्लवों का संघर्ष किसके किसके साथ होता था, तो चालुक्यों के साथ तो होता ही होता था, साथ ही साथ पल्लव के दक्षिण में कौन थे, चोल साम्राज्य था, तो उनके साथ होता था। साथ ही साथ पांड्य साम्राज्य था, उनका भी उनके साथ भी इनका संघर्ष होते रहता था। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। ये वाला जो एरिया है हम लोग देख लेते हैं, ये, ये क्या देखे कि ये है चोल चालुक्य साम्राज्य, ठीक है। इधर देखिए ये पश्चिमी चालुक्य है, ये पूर्वी चालुक्य है। ये हो गया पल्लव, पल्लव वंश का शासन है। नीचे हम लोग देखते हैं तो ये है चोल वंश का शासन है। क्या है? चोल वंश का। और सबसे दक्षिण में अगर देखा जाए तो ये पांड्य वंश का शासन है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पांड्य वंश हो गया, ये चोल वंश हो गया और ये पल्लव वंश हो गया। और ऊपर देखे तो चालुक्य वंश, और ये पूर्वी चालुक्य है और ये है पश्चिमी चालुक्य। तो यहाँ पे आपको पता चल गया होगा कि दक्षिण भारत में कौन-कौन से क्षेत्र में कौन-कौन से शासकों का शासन चल रहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो पल्लवों का प्रथम महत्वपूर्ण शासक, यानी कि जब पल्लव वंश का स्थापना हुआ था तो इसका जो प्रथम महत्वपूर्ण शासक था वो कौन था? महेंद्र वर्मन। कौन था? महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन प्रथम। कब से कब तक? 600 ईस्वी से लेकर के 630 ईस्वी तक। और चालुक्य के शासक पुलकेशिन द्वितीय ने इसे पराजित किया था। यानी कि हम लोग क्या देखते हैं कि इसका जो इसके इन दोनों के बीच में, यानी कि पल्लवों और चालुक्यों के बीच में, यानी कि बोल सकते हैं कि मतलब परदादा के समय से ही इसकी लड़ाई चल रहा था। यानी कि चालुक्य चाहते थे पल्लव पे अटैक करना, कभी पल्लव अटैक करते थे चालुक्य के ऊपर। तो हम लोगों ने क्या देखा कि इसका जो प्रथम शासक था महेंद्र वर्मन, उसके, उसको, उसको क्या किया था, इसने पराजित किया था पुलकेशिन द्वितीय ने। महेंद्र वर्मन का पुत्र नरसिंह वर्मन एक महान योद्धा था, जिसने क्या किया था, और उसने अपने पिता के पराजय का बदला लिया और पुलकेशिन द्वितीय को पराजित कर इसने वातापी कुंड की उपाधि धारण की। यानी कि हम लोगों ने क्या देखा कि महेंद्र वर्मन को किसने हराया था? पुलकेशिन द्वितीय ने। और पुलकेशिन द्वितीय जब हराया तो इसका बदला कौन लिया? उसका बेटा लिया। उसका बेटा कौन था? नरसिंह वर्मन। और नरसिंह वर्मन कैसा था? एक महान योद्धा था, यानी कि एक शक्तिशाली शासक था। और ये बोलता है कि अच्छा तुमने मेरे पिता को हराया, यानी कि महेंद्र वर्मन को हराया, अब मैं तुम्हें हराऊंगा। और कौन था ये हराने वाला? नरसिंह वर्मन। यानी कि नरसिंह वर्मन कौन था? महेंद्र वर्मन का बेटा था। और ये अपने पिता के पराजय का बदला किससे लेता है? पुलकेशिन द्वितीय, जो इसने इसके पिता को हराया था। और उसको उसी युद्ध में क्या कर देता है? मार देता है पुलकेशिन द्वितीय को। और इसको मारने के बाद, यानी कि इसको हराने के बाद वातापी कुंड की उपाधि धारण की। कौन? नरसिंह वर्मन ने, यानी कि नरसिंह वर्मन वातापी कुंड, वातापी, वातापी के शासक को हमने हरा दिया, इसलिए मैं क्या लेता हूँ? वातापी कुंड की उपाधि धारण करता हूँ। तो यहाँ पे वातापी कुंड किसको बोला गया? नरसिंह वर्मन को। अच्छा, आप ये बताइए कि जब पुलकेशिन द्वितीय पुलकेशिन द्वितीय हर्षवर्धन को हराया था तो ये अपने आप को कौन सा उपाधि दिया था? ये जरूर कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हमने अभी पढ़ाया था, यानी कि इसी वीडियो में हमने पढ़ाया था कि जो पुलकेशिन द्वितीय है, जब ये हर्षवर्धन को हराया था तो अपने आप को कौन सी उपाधि धारण किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब देखो पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धि के बारे में जान लेते हैं कि पल्लव की सांस्कृतिक उपलब्धि क्या थी। तो पल्लवों को द्रविड़ शैली के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि द्रविड़ शैली के संस्थापक के रूप में किसको जाना जाता है? तो पल्लवों को जाना जाता है। पल्लवकालीन वास्तुकला के उदाहरण इनकी राजधानी कांचीपुरम एवं महाबलीपुरम में पाए जाते हैं। यानी कि पल्लवों ने वास्तुकला को काष्ठ और कंदरा कला से मुक्त किया। यानी कि पहले जितना भी कला और संस्कृति, यानी कि जितने भी मंदिर और भवन बनाए जाते थे, उनमें ज़्यादातर काष्ठ का प्रयोग किया जाता था। काष्ठ कहने का मतलब क्या है? लकड़ी का प्रयोग किया जाता था। लेकिन इसने क्या किया? काष्ठ और कंदरा कला से मुक्त किया और इनके समय में मंदिर निर्माण के चार शैलियों का विकास हुआ। यानी कि पल्लवों के शासनकाल में मंदिर निर्माण के, यानी कि जो ये लोग मंदिर बनाते थे वो चार तरीके से बनाते थे, चार कला, चार, चार कला शैलियों का विकास किया। और इनमें रथ शैली के मंदिर महाबलीपुरम में बने हैं, जो देखने में रथ की तरह लगते हैं। अन्य शैलियों में तटीय मंदिर और कांची के कैलाशनाथ मंदिर महत्वपूर्ण है, जो स्थापत्य कला के असाधारण नमूने हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैलाश मंदिर है। ठीक है, आगे ये क्या आप जानते हैं, मैं थोड़ा पढ़ लेते तो क्या है कि काष्ठ कला, काष्ठ कला क्या है कि मंदिर निर्माण या वास्तुकला के विविध रूपों में लकड़ी के प्रयोग की प्रधानता रहती है। इस कला में मंदिरों के दीवा-, दीवार, बीम और छत के निर्माण में लकड़ी को अलंकृत कर इस्तेमाल किया जाता है। द्रविड़ शैली क्या है? तो ये काष्ठ कला देख लिए। अब द्रविड़ शैली क्या है कि द्रविड़ शैली के मंदिर दक्षिण भारत की कृष्णा नदी के दक्षिण में पाए जाते हैं और इसमें मंदिर का आधार आयताकार तथा शिखर गर्भगृह के ऊपर अनेक खंडों में बना होता है।
ऊपर का प्रत्येक खंड क्रमशः अपने नीचे के खंड से छोटा हो, छोटा होता है और शीर्ष भाग में गुंबद के आकार की कई स्तूपिकाएँ होती हैं। आगे चलकर मंदिर के साथ साथ स्तंभ युक्त तो मंडप, गलियारा और गोपुरम के प्रदेश द्वार, गोपुरम जिसको प्रदेश प्रवेश द्वार भी बोलते हैं, वो बनाए गए हैं। ठीक है, तो यानी कि ये है द्रविड़ द्रविड़ शैली। यानी कि द्रविड़ शैली में क्या है कि मंदिर का जो बेस होगा वो कैसा होगा, चौकोर होगा और उसके बाद ऊपर के जितने भी हिस्से बनते जाएँगे वो क्या होते जाएँगे, नीचे से छोटे होते जाएँगे और ऊपर एक गोल गुंबद बनेगा। तो ये जो शैली ये क्या कहलाती है, इस शैली में बने हुए मंदिरों को क्या बोलते हैं, द्रविड़ शैली। ठीक है, आगे देखते हैं तो पल्लवों ने संस्कृत और तमिल भाषा को भी संरक्षण प्रदान किया और महेंद्र वर्मन स्वयं एक महान विद्वान था। यानी कि नरसिंह वर्मन का पिता जिसका क्या नाम था, महेंद्र वर्मन, जिसको पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था, ये क्या था, एक महान विद्वान था। और पल्लवों के समय वैष्णव संत, भगवान विष्णु में आस्था रखने वाले वैष्णव संत एवं शैव शैव संतों जो शिव भक्त शिव भक्त थे यानी कि शिव में विश्वास करते थे, को भी सम्मान प्रदान किया। आगे चलकर दक्षिण भारत में पल्लवों और पल्लवों का और दक्षिण पथ दक्षिणापथ में चालुक्यों का स्थान राष्ट्रकूटों ने ले लिया। यानी कि पल्लव और पल्लव और चालुक्यों के स्थान पे एक नया राजवंश आता है, उसका क्या नाम है, राष्ट्रकूट। और राष्ट्रकूट के बारे में हम लोग क्लास सेवेंथ में पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग ट्रिपरटाइट स्ट्रगल यानी कि त्रिपक्षीय युद्ध के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे कि राष्ट्रकूट हो गया, गुर्जर हो गया, पाल हो गया, गुर्जर प्रतिहार हो गया और पाल वंश आता है बंगाल और बिहार वाले हिस्से में पाल वंश की स्थापना होती है। और नॉर्थ इंडिया में यानी कि राजस्थान वाले हिस्से में गुर्जर और प्रतिहार वंश आते हैं और दक्षिण में राष्ट्रकूट वंश आते हैं। और इन तीनों के बीच में कन्नौज के ऊपर कन्नौज के ऊपर अब ये प्रभाव जमाने के लिए युद्ध होता है और जिसको तीनों लोग आपस में कभी ये कन्नौज के ऊपर कब्जा करता है, कभी राष्ट्रकूट कन्नौज के ऊपर कब्जा करते हैं, कभी गुर्जर प्रतिहार कन्नौज के ऊपर कब्जा कब्जा करते हैं और कभी-कभी पाल वंश के शासकों के शासकों का कन्नौज के ऊपर कब्जा होता है। तो ये हम लोग देखेंगे और ये तीनों लोग आपस में लड़ते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, त्रिपक्षीय युद्ध बोलते हैं, जिसके बारे में हम लोग मेडिएवल हिस्ट्री यानी कि जो मध्यकालीन भारत है, यहाँ से मध्यकालीन भारत की शुरुआत होती है और एंशिएंट हिस्ट्री का क्या होता है, खत्म होता है। यानी कि हमारा जो प्राचीन भारत है इस इस यहाँ से खत्म होता है और यहाँ से क्या शुरू होता है, मध्यकालीन भारत, जो कि हम लोग चैप्टर सॉरी क्लास सेवेंथ में यानी कि जब आप सातवें में चले जाइएगा तब आपको त्रिपक्षीय युद्ध के बारे में पढ़ना होगा। ठीक है, आगे देख लेते हैं इसमें कि दक्षिण भारत के राज्यों में स्थानीय स्वशासन, उस समय के ऐतिहासिक स्रोतों से हमें स्थानीय स्वशासन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। और ग्रामीण स्तर पर तीन तरह के संगठन थे, ऊर, सभा और नगरम। ऊर के सदस्य सामान्यतः प्रभावशाली व्यक्ति होते थे और इनमें भू ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन भी कहा जाता था। और सभा कई उपसमितियों में विभक्त थी। इनका कार्य सिंचाई का साधन विकसित करना था और खेती बाड़ी से जुड़े विभिन्न कामों को देखना था और सड़क निर्माण करना, स्थानीय मंदिरों की देखरेख करना और शिक्षण संस्थानों में बाजारों की व्यवस्था करना मुख्य कार्य था। यानी कि सभा और उपसमितियों में, जो सभा कई उपसमितियों में विभाजित होती थी और ये लोग इन सारे कार्यों को देखते थे। नगर का व्यापारियों का संगठन था और इस पर शक्तिशाली भूस्वामियों और व्यापारियों का क्या होता था, नियंत्रण था और ये संस्थाएँ आगे की शताब्दियों में और शक्तिशाली होती चली गई। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं रहने देते हैं और नालंदा महाविहार के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे और ये चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।